नमश्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है Study with Happiness केस हमारे informative वीडियो में दोस्तों Facebook गुरूप पर मुझे एक ये letter मिला है और अगर ये सही होता है तो जितने भी लोगों ने Gram विकास अधिकारी का paper दिया है उनके लिए बड़ी ही अच्छी खबर हो सकती है क्योंकि इसमें letter में जो बात कही गई है वो related है आपके पदों को बढ़ने से लेकर तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो इसका विश्य है वो है जून महा 2019 तक रिक्त होने वाले Gram विकास अधिकारी कि पदों की सूचना संलगन प्रारूप पर अधियाचन हितु उपलब्द कराने के संबन में मतलब बात यह की गई है दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि कई लोग माल लीजे वीडियो से प्रमोशन हो गया या फिर वीडियो से रिटार्मेंट हो गया तो ऐसे में जो पत खाली है उन्हें जो अभी रिक्रूट्मेंट चल रही है उसमें जोड़ दिया जाए जिससे कि वो पतों को भरा जा सके तो ऐसे में होगा क्या दोस्तों जो कट आफ जो ज़्यादा जाने वाली होगी वो कम जा सकती है मगर यह सब डिपेंट करेगा कि इस पत्र की सच्चाई क्या है मगर क्योंकि यह सोचल मीडिया पे था तो इसलिए मैंने सोचा कि आप लोग के साथ शेर किया जाए और आप भी जो है इसे अपने सूत्रों से इसकी पुष्टी कर सकते हैं या फिर ऐसे परसं से जो कि इस समय वीडियो के पत्पे काररत हूँ तो दोस्तों यहाँ पर आप मैं थोड़ा साथ लेटर के बारे में बता देता हूँ इसमें लिखा गया है कि 2018 में 998 यानि कि 998 रिक्त ग्राम विकास अधिकारी के पत्द का अधिया चन समस्त जनपदों से प्राप्ट सूचना के आधार पर भेजा गया था वर्स 2018 से अब तक वीडियो के काफी पद रिक्त हो गए है और चैन वर्स 2018 उननिस तक सेवा निवरित होने वाले कार्मिक से पद रिक्त होने की संभावना के दृष्टिगत उन्हें भी अधियाचन हेतू समलित किया जाना अवशक है तो यहां पर यह बात कही गई है और आप देखेंगे 2016 में 3133 पदों के सापेक शरिक्तिया नव्युक्त ग्राम विकास अधिकारी के योगदान में भरा जाना है तो आप यह पूरा देख सकते हैं कि अगर यह बिल्कुछ सच होता है तो आप सभी लोगों के लिए खुशकबरी है दोस्तों कि इसमें पद बढ़ने की संभावना है ठीक है अगर दोस्तों आपको हमारी informative वीडियो अच्छी लगती है तो like जरूर दबाये करिए जिससे की हमारा motivation बना रहे और आप लोगों के लिए इस तरीके की हम सूचना लेकर आते रहें दोस्तों study से related material मैं अपने telegram चैनल पर share करता रहता हूँ अगर आपने अभी तक हमारा telegram का channel जोइन नहीं किया है तो description में link है आप वहाँ से join कर लीजे निश्यत रूप से आपको आगामी परिक्षा में लाब मिलने वाला है मिलते हैं दोस्तों हम next video में अगर आपकी कोई query है तो comment section में लिख सकते हैं तब तक के लिए चाहें जय भारत